नमस्कार देवियों और सज्जनों, अगर आप इस तरह से अरबी के पत्तों के पकोड़े बनाएँगे तो गले में खराश भी नहीं होगी और स्वाद में लाजवाब बनेंगे। आज हम बनाएँगे crispy और कुरकुरे अरबी के पत्ते के पकोड़े या आलू वड़ी या gujarati patra बनाएँगे। ये अरबी के पत्तों के पकोड़े महाराष्ट्रियन कोथिम्बीर वड़ी और gujarati patra की फ्यूजन recipe है। आलू वड़ी बनाने के लिए हमने चार अरबी के पत्ते लिए हैं, जिसको अच्छी तरह से धोने के बाद उसकी बड़ी-बड़ी नसों को छील कर निकाल दिया है। अब इन अरबी के पत्ते gujarati patra के हम टाइट रोल तैयार करेंगे और रोल तैयार करने के बाद पतला पतला काट लेंगे। पतला पतला काटने के बाद उसको हम रफली चॉप कर लेंगे। ये है एक cup chana dal. इस दाल को हमने अच्छी तरह से भून लिया है, ड्राई रोस्ट कर लिया है। इस भुनी हुई चना दाल को हम ठंडा करेंगे और ठंडा होने के बाद दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। ये है एक टेबलस्पून इमली और एक टेबलस्पून गुड़, जिसको हम गर्म पानी में भिगो कर रखेंगे। और ये है इसमें लगने वाली सामग्री। काली मिर्च लेंगे करीब तीन चौथाई टीस्पून, एक टीस्पून बड़ी सौंफ, एक टीस्पून सफेद तिल और आधा टीस्पून अजवाइन, एक टीस्पून खड़ा धनिया। अब एक बाउल में डालेंगे एक कप भुनी हुई चना दाल, जिसको हमने कोर्सली ग्राइंड कर लिया था। अब इसमें हम ऐड करेंगे ब्लैक पेपर और खड़ा धनिया, जिसको हमने हल्का सा कूट लिया है। उसके बाद में बड़ी सौंफ डालेंगे, सफेद तिल और अजवाइन ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर डालेंगे एक चौथाई टीस्पून, आधा टीस्पून हींग डालेंगे, सेंधा नमक डालेंगे स्वादानुसार। काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे एक टेबलस्पून। फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला। गरम मसाले को डालकर मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये है इमली और गुड़ का पानी, जिसको हमने भिगो कर रखा था। मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएँगे और मिलाते जाएँगे। हमारा मिश्रण ज़्यादा पतला ना हो जाए, इस बात का ध्यान रखें। बेकिंग सोडा ऐड करेंगे आधा टीस्पून। थोड़ा सा पानी और डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे।
इस मिश्रण को हम अपने हाथों से फेंटेंगे, अच्छी तरह से फेंटेंगे ताकि हमारी आलू वड़ी अंदर से सॉफ्ट बने। कवर करेंगे और साइड में रख देंगे करीब 15-20 मिनट के लिए। 15-20 मिनट के बाद इस मिश्रण को हम फिर से मिक्स कर लेंगे। हमारा मिश्रण अभी भी थोड़ा ड्राई है, थोड़ा सा पानी डालकर फिर से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। थोड़ा सा पानी और डालना पड़ेगा। अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें हम अरबी के पत्ते ऐड करेंगे, जिसको हमने फाइनली चॉप करके रखा था। अच्छी तरह से मिला लेंगे। एक टेबलस्पून मूंगफली का तेल डालेंगे और मिला लेंगे। हमारा मिश्रण बिल्कुल तैयार है। इस ट्रे को हमने ऑयल से ग्रीस करके रखा है। ट्रे में हम मिश्रण डालेंगे और इवनली स्प्रेड कर लेंगे। गार्निशिंग के लिए मैंने सफ़ेद तिल को स्प्रिंकल करने के बाद हल्का सा प्रेस कर लिया है। गैस को ऑन करेंगे। हमारा पानी उबलने लगा है। एक पैन में हमने दो स्टैंड रखे हैं। अब उस स्टैंड के ऊपर ट्रे रखेंगे, कवर करेंगे और भाप में पकाएंगे। करीब 20 मिनट लगेंगे। 20 मिनट के बाद आइए चेक करते हैं। हमारी टूथपिक बिल्कुल साफ है। हमारी आलू वड़ी तैयार है। इस आलू वड़ी को ठंडा होने के बाद मनचाहे शेप में काट लेंगे। हमारी महाराष्ट्रियन स्टाइल में बनी आलू वड़ी तैयार है। आपको तोड़कर इसका टेक्सचर दिखाता हूँ। आप इस आलू वड़ी को ऐसे ही चटनी के साथ, सॉस के साथ या चाय के साथ एंजॉय कर सकते हो। आप तड़का लगाकर या सेलो फ्राई करके भी एंजॉय कर सकते हो। मगर मैं इस आलू वड़ी को अरबी के पत्ते के पकोड़ों को डीप फ्राई करके सर्व करूंगा। बाहर से क्रिस्पी होने तक डीप फ्राई करेंगे। अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको ये recipe अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और मेरी नई recipe की जानकारी के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन पर जरूर क्लिक करें। हमारी crispy और crunchy aloo vadi तैयार है। आप इस आलू वड़ी को चटनी, सॉस या चाय के साथ एंजॉय करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।